गुरु प्यारी साध संगत जी, आज हम सुनेंगे एक बहुत ही प्यारी साखी, पैगंबर और उसके शिष्य। तो चलिए शुरू करते हैं। प्यारी साध संगत जी, एक बार हजरत मोहम्मद साहिब अपने दोस्तों और इमामों को मस्जिद में ले गई और पूछा, आपके पास क्या-क्या है? हजरत उमर ने कहा कि मेरी औरत है, लड़के लड़कियां हैं, ऊंट वगैरह है। सब कुछ गिनते गिनाते उसे बहुत समय लग गया। दूसरों ने भी इसी तरह बताया। जब हजरत अली की बारी आई तो वह अपनी जगह से उठे और बोले, मेरा तो एक खुदा है और एक आप है, इसके अलावा मेरा कुछ नहीं। हजरत मोहम्मद साहिब का मतलब उनको समझाना था, सो इस तरह समझा दिया। प्यारी साध संगत जी, हजरत मोहम्मद अपने शिष्यों से बातचीत के माध्यम से अपना उपदेश दिया करते थे। परमार्थ में सांसारिक पदार्थों की कोई खास महत्ता नहीं, वे हमारे पास थोड़े समय के लिए होते हैं और दुनिया से कूच करते समय हमारे साथ नहीं जाते। जो दुनिया में ज़्यादा फंसा हुआ है उसका यही हाल होता है, वह बार-बार दुनिया में जन्म लेता है। जो खुदा से प्यार करता है वह दुनिया में क्यों भटकेगा, यह समझने की बात है। प्यारी साध संगत जी, कबीर साहिब भी कहते हैं, जब लग मेरी मेरी करे तब लग काज एक नहीं सरै, जब मेरी मेरी मिट जाए तब परब काज सवारे आए। प्यारी साध संगत जी, आज की यह साखी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। और ऐसी ही प्यारी प्यारी साखियाँ हर रोज़ सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।